नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तों पस्थित हुँ दोस्तों आप सभी की सिवा में कुछ एक महत्वपून जानकारियों को लेकर के जहां दोस्तों रात को पानी में बादाम को भिंगो कर अगर आप सुबह खाते हैं तो इसके फायदे जानकर चौक जाएंगे आप जहां दोस्तों आज का हमारा यहीं टॉपिक है कि रात को बादाम को पानी में भींगो दीजिए और फिर खाईए और इसके फायदों के बारे में आज हम सभी जानते हैं दोस्तों शरीर की खोई हुई शक्ति पाने के लिए बादाम की गिरी को दूध में उबाल कर पीना लापकारी रहता है दोस्तों जो बच्चे अभी बोलना सीख रहे हों और आप उनकी इस देरी से चिंतित हों तो भी मखन के साथ रात को भींगी और छिली हुई गिरी खिलाएं बोलने लगेंगे वो कमरदर्द जैसे रोगों का अच्छा उपचार है बादाम का सेवन दोस्तों अगर आप कमरदर्द से जूज रहे हैं तो आपके लिए बादाम रामबान की तरह काम करेगा दोस्तों महिलाओं के प्रसूता होने पर उन्हें किसी न किसी रूप में बादाम द यदि सुनने की शक्ति कम होने का भाय हो तो बादाम रोगन की एक एक बुंद प्रती दिन कान में डालें लाव होगा दोस्तों औरतों को सफेद पाने लिकूरिया बिमारी हो जाने पर बादाम की गिरियां रात भर भींगोएं प्राता खिला दें यानि की सुबह सुबह खिला दें दोस्तों लाव होगा सिर की खुशकी मिटाने के लिए सिर पर बादाम रोगन की मालिश करें आपको लाव होगा बादाम के वैल से अगर आप मालिश करते हैं तो बाल न जड़े इसकी लिए भी सिर पर बादाम रोगन की मालिश कर सकते हैं आप दोस्तों दिमागी काम करने वालों को 5-7 बादाम प्रती दिन खाने चाहिए। यह शक्ति शाली टौनिक है दोस्तों। मंद बुद्धी भी तिवर कर देता है यह बादाम तथा बादाम रोगन। बादाम को चबा कर खाने से पुर। कुछ घंटे पानी में भिंगो कर रखें, छील कर खाएं, अथ्वा छील के सहीर फिर पीश कर खाएं, तो पूरी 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 पोश्टिक्ता मिलेगी दोस्तों। बादाम अपने असीम स्वास्थे लावों के लिए जाना जाता है, भिंगे बादाम स्वादा नुसार ही नहीं, बलकि स्वास्थ की द्रिष्टी से भी कच बादाम से बहुत बहतर होते हैं दोस्तों, दर्मियाने कद के पेंड पर बादाम लगते हैं, इस पेंड पर सफेद तथा गुलावी रंग के फूल लगते हैं, अप्रेल में लगे फूल अगस्त में फल बन जाते हैं दोस्तों, फल हरे रंग का छिलका लिए होता है, छिलक मिलतान तो जैसे बादम का घर ही हैं दोस्तों, फल का पून मालाकाराद तथा बारिक कंगुरेदार होता है। कि क्या क्या इससे उप्चार होते हैं यानि कि फायदे होते हैं दोस्तों भींगे बादाम के फायदे बादाम अपने असिम स्वास्थे लाबों के लिए जाना जाता है और यह सबसे ज़्यादा या दाश्ट को बढ़ाने में मदद करने के लिए जाना जाता है बादाम आवश्यक विटामिन और मिनरल जैसे विटामिन E, Zinc, Calcium, Magnesium और Omega 3 fatty acid से भरपूर होता है लेकिन इन सभी पोशक ततों को अवसोशित करने के लिए बादाम को खाने से पहले रात भर पानी में भिंगोना चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि बादाम के भूरे रंग के छिलके में टनीन होता है जो पोशक ततों के अवशोशन को रोकता है एक बादाम को पानी में भिंगोने से छिलका आसानी से उतर जाता है और नट्स को पोशक ततों को रिहा करने की अनुमति देता है भिंगा हुआ बादाम पाचन में भी मदद करता है यह लाइपेज नामक एंजाइम के विग्यप्ति करता है जो वसा के पाचन के लिए फायदे मंद होता है इसके अलवा भींगे हुए बादाम आपके स्वास्त के लिए कई अन्य और फायदे दे सकता है दोस्तों जैसे हाई बलड प्रेशर को नियंतरित करता है ये बादाम बलड प्रेशर के लिए भी अच्छे होते हैं वैज्यानिकों ने पाया कि बादाम का सिवन करने से बलड में अलफा टोको फेराल की मात्रा बढ़ जाती है जो किसी के भी रक्त चाप को बनाए रखने के लिए महतोपून होता है अध्यान से यह भी पता चला कि नियमित रूप से बादाम खाने से एक व्यक्ति का बलड प्रेशर नीचे लाया जा सकता है दोस्तों और यह 30 से 70 वर्ष की आयू के बीच के पुरुशों में विशेश रूप से प्रभावी होता है रात में पानी में भींगो कर सुबह छिलका उतार कर बादाम खाने से पढ़ने वाले बच्चों के लिए तो यह बहुत ही फायदेमन सिध्ध होगा दोस्तों बादाम खाना खाने के बाद शुगर और इंसुलीन का लिवर बढ़ने से रूपता है इससे डाइबिटीज से बचा जा सकता है तो फिर किस बात की देरी आप हर रोज सुबह भिंगे हुए बादाम खाकर अपने शरीर को पोशन तत्वों से भरपूर बना सकते हैं दोस्त करने में मदद करता है भींगा हुआ बादाम इंटि ऑक्सिडेंट का भी अच्छा श्रोथ है यह मुक्त कणों के नुकसान से बचा कर उम्र बढ़ाने की प्रक्रिया को रोकता है भींगे बादाम में विटामिन बी सेवेंटीन और फोलिक एसीड कैंसर से लड़ने और जन भारत में सबसे आम बेमारियों में से एक होती जा रही है उच्छ कोलेस्टरॉल हिरदय रोग और दिल की धमनियों में रुकावट सहीद कई प्रकार के रोगों का एक कारक है इस समस्या के लिए बादाम आपकी मदद कर सकता है बादाम शरीर में अच्छे कोलेस्टरॉल की अनुसार बादाम एक बहुत ही शक्तिसाली एंटि ऑक्सिडेंट एजेंट है जो एलडियल कोलेस्टरॉल के आकसी करांग को रोकने में मदद करता है बादाम के ये गुण दिल को स्वस्थ रखने और पूरे हिरदय प्रणाली को नुकसान और ऑक्सिडेटिव स्ट्रेस से बचाने में मदद करता है अगर आप दिल की बिमारी के किसी भी रूप से पीडित है तो स्वस्थ रहने के लिए अपने अहार में भींगे हुए बादाम को आप शामिल करें दोस्तों बादाम के फायदे अकसर लोगों को लगता है कि बादाम के वल दिमाग को दुरूस्त में कारगर है लेकिन बादाम में मौझूद मिनरल्स विटामिन डाइटरी फाइबर दिमाग को तरू ताजा रखने के साथ साथ शरीर की मेटाबलिजम में भी मददगार होता है जो रोजाना बादाम का सिवन करना सिहत के लिए काफी फायदे मंद होता है आज हम आपको हैं दोस्तों अभी तक आप सुनते आ रहे थे रोजाना बादाम के अगर पांस से आठ गीरी खाते हैं तो कोलेस्ट्रोल का लेवल कंट्रोल रहता है इसके तेल की मालिश से छोटे बच्चों को बहुत लाप होता है दोस्तों खून में शुगर की मात्रा और इंसुलीन के स शानी दूर होती है इतना ही नहीं इसके सिवन से पाचन क्रिया मजबूत होती है गर्ववती महिलाओं के लिए बादाम बहुत फायदेमंद होता है इसमें फोलिक एसिड मौजूद होता है दोस्तों जिससे मां के गर्व में पल रहे बच्चे का स्वास्त ठीक रहता है इस 25 बादाम शाना खाने से या दाष्ट मजबूत होती है चीज के मौशं में रोजणा पांच स साथ बादाम का सेवन करना अच्छा होता है गर्मी को दिनों में बादाम की गीरी को रात में पानी में भिंगो कर सुबह चिलका उतार कर खाना चाहिए ये ध्यान रखने वाली म अदलाप कारी सावित होगा तो ये थी आज के हमारी जानकारी दोस्तों आप सभी के लिए अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्तो पूने जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों